जय माता दी। वात प्रधान रोग, वात रोग जिनका संबंध शरीर के निचले हिस्से से होता है। ये रोग अगर कहा जाए तो छः सात आठ इन भाव से इनका संबंध अक्सर बनते देखा गया है। लेकिन अगर हम ग्रह और राशियों की बात करें तो वात रोग का संबंध शनि, राहु और केतु से होता है। मुख्य तौर पे इनको वात प्रधान ग्रह माना गया है। और अगर हम राशियों की बात करें तो वृषभ राशि जो कि शुक्र की है, कन्या राशि बुध की और मकर राशि शनि के, ये भी वात रोग देने में कारक माने जाते हैं। अगर आपकी छठा भाव का संबंध इन तीन राशियों से या कहीं ना कहीं ये तीन ग्रह का संबंध छठे भाव से बनता हो, भले गोचर में, दशा में या आपकी कुंडली में, तो आपको वात रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। अब वात रोग में कौन सी राशियाँ आती है? भूमि तत्व राशियाँ आती है। अब रोग में क्या-क्या हो सकता है? संधि रोग हो सकता है, पेट की दिक्कतें, अपच, अक्सर आपको गैस ट्रबल होंगे, और मूर्छा। मूर्छा मतलब जैसे कि एक प्रकार से मनोरोग है, व्यक्ति थोड़ी देर के लिए अचानक से बेहोश हो जाता है। कई लोगों में आपने ये रोग पाया होगा। तो ये सब वात रोग के उदाहरण हैं। और इसमें शनि, राहु, केतु भले दृष्टि संबंध से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप में मुख्य भूमिका निभाते हैं। अगर वात रोग हो तो आप शनि, राहु, केतु का दान करें, इनका उपाय करें, या फिर इन राशियों से संबंध अगर इनका बनता है इन ग्रहों का, तब इन ग्रहों के, इन राशियों का उपाय करने से भी वात रोग से मुक्ति पाई जा सकती है।